वेद, उपवेद, वेदांग, उपांग, ब्राह्मण ग्रंथ, उपनिषद कितने हैं, क्या हैं, यह जानकारी प्राप्त करने के लिए यह वीडियो आप अवश्य पूरा देखें। Vaidik Rashtra YouTube channel को आप सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और आप अपने विचार हमें अवश्य देते रहें। धन्यवाद।
ओम नमस्ते स्वामी जी।
नमस्ते ऋषि बेटा, और कैसे हो?
स्वामी जी मैं बहुत अच्छा हूँ। आपने बड़ी कृपा की मेरे घर आकर के। आपका स्वागत है। आइए स्वामी जी बैठिए। स्वामी जी वेद किसे कहते हैं?
ऋषि बेटा, ईश्वरीय ज्ञान की पुस्तक को वेद कहते हैं।
स्वामी जी ईश्वर ने वेद ज्ञान कब दिया? वेद ज्ञान ईश्वर ने जब दिया तो किनको दिया?
ऋषि बेटा, ईश्वर ने सृष्टि के आरंभ में जब मानव की उत्पत्ति की, उस समय ही vedon का ज्ञान दिया और vedon का ज्ञान सबसे पहले चार ऋषियों के अंतःकरण में, हृदय में दिया। उन चार ऋषियों के नाम है अग्नि, वायु, आदित्य और अंगिरा ऋषि।
स्वामी जी ईश्वर ने वेद ज्ञान क्यों दिया? वेद कितने हैं?
ऋषि बेटा, vedon ने vedon का ज्ञान मनुष्य मात्र के कल्याण के लिए दिया और वेद चार हैं, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद। ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद, ये चार वेद हैं।
स्वामी जी मैंने सुना है कि vedon के उपवेद होते हैं और उन उपवेदों के क्या-क्या नाम हैं। vedon के ब्राह्मण ग्रंथ भी मैंने सुने हैं। कृपा करके मुझे आप ब्राह्मण ग्रंथ और उपवेदों के नाम बताने का कष्ट करें।
हाँ बेटा, vedon के ब्राह्मण ग्रंथ भी हैं और vedon के उपवेद भी हैं। पहले हम वेद के उपवेद बताएंगे। पहला जो है वह ऋग्वेद का उपवेद है आयुर्वेद, दूसरा यजुर्वेद का उपवेद है धनुर्वेद, तीसरा सामवेद का उपवेद है गंधर्ववेद और चौथा जो अथर्ववेद है उसका अर्थवेद है। इस प्रकार से आयुर्वेद, धनुर्वेद, गंधर्ववेद और अथर्ववेद क्रमशः ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद के उपवेद हैं। अब vedon के ब्राह्मण जो ग्रंथ हैं उनके नाम समझिए। ऋग्वेद का है ऐतरेय, यजुर्वेद का है शतपथ, सामवेद का है तांडय, तांडय, अथर्ववेद का है गोपथ। तो ऐतरेय, शतपथ, तांडय और गोपथ। ऋग्वेद का ऐतरेय, यजुर्वेद का शतपथ, सामवेद का तांडय और अथर्ववेद का गोपथ। इस प्रकार से vedon के चार ब्राह्मण ग्रंथ हैं और चार ही उपवेद हैं।
स्वामी जी, vedon के अंक भी होते हैं, अंग कितने अंग होते हैं, उनके क्या क्या नाम है, कृपया करके मुझे बताइए। और साथ में आपने पहले कहा था कि चार ऋषियों को ज्ञान दिया vedon का, तो वो कौन कौन से ऋषि थे जिनको vedon का ज्ञान दिया? क्या चारों ऋषियों को एक ved का ज्ञान दिया या अलग-अलग दिया? उसके बारे में मुझे आप अवश्य बताइए।
हाँ ऋषि बेटा, vedon के अंग छह हैं। पहला है शिक्षा, कल्प, व्याकरण, छंद और ज्योतिष। शिक्षा, कल्प, निरुक्त, व्याकरण, छंद और ज्योतिष, ये छह जो हैं वो अंग हैं। और परमात्मा ने vedon का ज्ञान ऋषियों के अंतःकरण में, हृदय में दिया। जैसे मैंने पहले आपको बताया, तो ऋग्वेद का, का जो ज्ञान वो अग्नि ऋषि को दिया, यजुर्वेद का ज्ञान वायु को दिया, सामवेद का ज्ञान आदित्य ऋषि को दिया और अथर्ववेद का ज्ञान अंगिरा ऋषि को दिया।
स्वामी जी, अभी आपने मुझे बहुत अच्छी जानकारी दी कि वेद कितने होते हैं, vedon के क्या नाम हैं, उनके आदि ऋषि अग्नि, वायु, आदित्य, अंगिरा आदि को vedon का ज्ञान ईश्वर ने दिया। vedon के चार उपवेद हैं, आयुर्वेद, धनुर्वेद, गंधर्ववेद, अथर्ववेद, अर्थवेद और चार ब्राह्मण ग्रंथ हैं, ऐत्रेय, शतपथ, तांडय, गोपथ। पर स्वामी जी, एक विशेष बात मुझे समझ में नहीं आ रही कि यह जो दर्शन हैं, जिनको छह दर्शन कहते हैं, पर कई लोग इनको उपांग भी कहते हैं, तो आपने अभी हमको vedon के छह अंग बताए हैं और ये जो उपांग है इसके विषय में भी मुझे हम सभी को थोड़ी सी जानकारी दीजिए।
हाँ ऋषि बेटा, सही कह रहे हो तुम, और तुम्हारा जो रुचि है, तुम्हारी जो रुचि है बहुत अच्छी है। वेद के छह उपांग हैं, उप अंग, और कौन कौन से हैं ये? न्याय दर्शन, वैशेषिक दर्शन, योग दर्शन, मीमांसा दर्शन, सांख्य दर्शन और वेदांत दर्शन। अब इनके जो ऋषि हैं वो है न्याय दर्शन के गौतम मुनि, वैशेषिक दर्शन के कणाद मुनि, योग दर्शन के पतंजलि मुनि, मीमांसा दर्शन जैमिनी मुनि, सांख्य दर्शन कपिल मुनि और वेदांत दर्शन के व्यास मुनि हैं। इस प्रकार से ये छह दर्शन ही उपांग के नाम से भी जाने जाते हैं।
स्वामी जी, vedon में कैसा ज्ञान है और यह ज्ञान ऋषियों को दिया तो कैसे दिया, कैसे उनके अंतःकरण में यह वेद का ज्ञान प्रकट हो गया? और साथ में मुझे यह भी बताइए कि क्या vedon में मूर्ति पूजा है, vedon में अवतारवाद का प्रमाण है, और सबसे बड़ा वेद कौन सा है?
देखो ऋषि बेटा, vedon में सब सत्य विद्याओं का ज्ञान विज्ञान है और vedon का ज्ञान ईश्वर ने ऋषियों को समाधि की अवस्था में दिया। ये चार ऋषियों को चार vedon का ज्ञान दिया। और विशेष बात जो आपने पूछी है कि मूर्ति पूजा का विधान है या नहीं, बिल्कुल भी नहीं है। vedon में मूर्ति पूजा का विधान नहीं है, ना vedon में अवतारवाद का कोई विधान है। और वेद पढ़ने का जो अधिकार है वो मनुष्य मात्र को है। इसीलिए यह वेद mahrshi Dayanand Saraswati ji की महाराज की कृपा से सबको वेद पढ़ने का अधिकार हमको सबको मिल गया है। और सबसे बड़ा वेद ऋग्वेद है। और मैं ये तुम्हें बताना चाहता हूँ कि ये जो वैदिक परंपरा है, वेद, उपवेद, ब्राह्मण ग्रंथ, वेदांग और उपांग, और उपांग के बाद में जो हमारे छह दर्शन उपांग, और उसके बाद में हमारे उपनिषदें भी आती हैं।
स्वामी जी, आपने एक विशेष बात इसमें और जोड़ दी। ये जो हमारा Vaidik sahitya है, जो वेद की उत्पत्ति है, वो कब से हुई थी? और जो उपनिषद है, कहीं वो लोग कहते हैं एक हजार आठ हैं, कोई कहता है एक सौ आठ हैं, पर मुख्यतः इस समय कौन सी उपनिषदें हमको मिलती हैं और किन उपनिषदों का mahrshi Dayanand Saraswati या वैदिक ऋषियों ने हमें जानकारी दी, कृपया करके हमको यह भी बताने का कष्ट करें।
देखो, प्रामाणिक उपनिषदें तो केवल ग्यारह हैं, लोग कुछ भी कहते रहें। मुख्यतः ग्यारह उपनिषद हैं। उनके नाम हैं ईश उपनिषद, ईशो उपनिषद, केन उपनिषद, कठ उपनिषद, प्रश्न उपनिषद, मुंडक उपनिषद, मांडू उपनिषद, ऐतरेय उपनिषद, तैत्तिरीय उपनिषद, छांदोग्य उपनिषद, बृहदारण्यक उपनिषद, श्वेताश्वतर उपनिषद। इस प्रकार से ये ग्यारह उपनिषदें हमारा जो Vaidik sahitya है उसके मुख्य सार रूप में हैं। इसलिए वेद, उपवेद, वेदांग, ब्राह्मण ग्रंथ, उपांग और ये उपनिषदें हमें अवश्य जाननी चाहिए, समझनी चाहिए।
स्वामी जी, आपने मुझे बहुत अच्छी सुंदर जानकारी दी, वैदिक ज्ञान के विषय में मुझे आपने बताया और मैं यही चाहूँगा कि हम सभी इस वेद Vaidik sahitya को समझें, पढ़ें और प्रत्येक मानव मात्र को वेद पढ़ने का अधिकार है। एक अंत में यह प्रश्न और आ रहा है कि vedon की उत्पत्ति कब हुई है, अर्थात वेद कितने पुराने हैं, इसके विषय में भी मुझे आप बताइए।
हाँ, जैसे प्रश्न आया कि vedon की उत्पत्ति का समय क्या है, तो जब मानव की उत्पत्ति हुई तब vedon की उत्पत्ति हुई है, सृष्टि की उत्पत्ति पहले हुई है। इसलिए एक अरब छियानवे करोड़ आठ लाख तिरपन हजार एक सौ तेईसवां वर्ष इस समय चल रहा है मानव की उत्पत्ति का, और वेद की उत्पत्ति दोनों ही का समय एक ही है।
स्वामी जी, आपने मुझ पर बड़ी कृपा करी वैदिक ज्ञान देने के विषय में। मुझे वेद के बारे में बताया, मुझे उपवेद के बारे में बताया, वेदांग अंग कितने हैं, उपांग कितने हैं और उपनिषदें कितनी हैं। mahrshi Dayanand की कृपा आपने बताई कि उनकी कृपा से ही हम सभी वैदिक ज्ञान को प्राप्त कर सकते हैं, कर रहे हैं। बहुत बहुत धन्यवाद स्वामी जी। मैं आगे भी यही चाहूँगा कि यह जो उत्पत्ति हुई है एक अरब छियानवे करोड़ आठ लाख तिरपन हजार एक सौ तेईसवां जो वर्ष चल रहा, इसके पीछे क्या वैज्ञानिक तर्क है, अर्थात इसकी गणना कैसे की जाती है, कलयुग की आयु कितनी है, सतयुग की आयु कितनी है, कौन सा ये समय चल रहा है, इसके विषय में भी मैं स्वामी जी आपसे अवश्य कभी समय मिलेगा तो जानकारी प्राप्त करना चाहूँगा। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्ते स्वामी जी। ओम।
बहुत बढ़िया ऋषि बेटा, जो तुमने इस वैदिक चर्चा को सुना और तुम्हारे मन में जो जिज्ञासा थी वह मैंने यथासंभव समझाने का प्रयास किया। कहने के लिए तो बहुत सारी बातें हैं, फिर कभी जो तुम्हारे मन में है कि सृष्टि की आयु कितनी है, कलयुग कितने वर्ष का है, सतयुग क्या है, द्वापर क्या है, इन सब के विषय में अवश्य समय मिलेगा, हम बैठ करके चर्चा करेंगे। और जो भी तुम्हारे मन में जिज्ञासा हो उनको तुम इकट्ठा करो और उनके विषय में भी हम तुम्हें अवश्य बताएंगे। ओम स्वस्ति स्वस्ति स्वस्ति।
यह वीडियो आपने पूरा देखा, इसके लिए धन्यवाद। Vaidik Rashtra YouTube channel को subscribe Karen, like Karen, share Karen और अपने विचार हमें अवश्य देवें। धन्यवाद।